Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा आठ के विषय अंग्रेजी के lesson number eight The Moon का सॉल्यूशन। इससे पहले हमने पिछले जो इससे पहले लेसन हैं उनके वीडियोस भी देख रखे हैं और विषय अंग्रेजी के अलावा जिन भी सब्जेक्ट्स के आपकी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका उपलब्ध है तो उनसे रिलेटेड भी हमने वीडियोस देख रखे हैं। अगर आपने किसी भी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहाँ पर जाकर के इन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ हम देखेंगे lesson number eight The Moon का सॉल्यूशन। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, write the rhyming word for the following words from the poem The Moon, soon, fat. तो यहाँ राइमिंग वर्ड्स मैंने आपको पहले ही बता रखे हैं, जो एक जैसे साउंड करने वाले वर्ड्स होते हैं उन्हें राइमिंग वर्ड्स कहते हैं। जैसे सून का हो जाएगा मून, फैट का हो जाएगा कैट। जो आपको पोइम में मिल रहे हैं राइमिंग वर्ड्स उन्हें लिखना है, ठीक है। सेकंड है, who is the writer of the poem The Moon. तो यहाँ, अ, The Moon का राइटर जो है वो है R L Stevenson. Third question है, what is the mouse doing. Answer लिखेंगे स्क्वाइंग। फोर्थ क्वेश्चन है, write the name of the four animals mention in the poem The Moon. आपको The Moon से मेंशन किए हुए कोई भी चार एनिमल्स लिखने हैं, cat, rat, dog, bat. Fifth question हो जाएगा, what do you, what do the bird, birds do when the moon shines. Answer लिखेंगे birds as birds asleep in the forks of trees. Sixth question है, write any one stanza of the poem The Moon which you like. आपको एक स्टेंजा लिखना है पोइम से रिलेट, कोई भी एक पैराग्राफ लिखना है पोइम का। तो यहाँ लिखेंगे, आप कुछ भी लिख सकते हैं पोइम से रिलेट। यहाँ पैराग्राफ मैंने लिखा है, the moon has face like the clock in the hall, she shines on thieves on the garden wall. Next seventh question है, read the name of the animal and write the sound these animals make. यहाँ आपको कुछ एनिमल दे रखे हैं तो इनके साउंड किस तरह से होते हैं वो आपको लिखने हैं। जैसे एलिफेंट का होता है ट्रम्प, कैट का होता है मियाओ, लॉयन का होता है रॉर, डॉग का होता है बार्क, हॉर्स का होता है नी। नेक्स्ट अब देखेंगे असेसमेंट शीट नंबर फोर्थ का सॉल्यूशन। क्वेश्चन फर्स्ट है, pick the odd word and write in the given box. आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इनमें से ऑड वर्ड को क्लिक करना है और लिखना है बॉक्स में। सन, स्टार्स, ट्री, मून। तो सन, स्टार्स, मून सभी, अ, एक ही ब्रह्मांड में होते हैं, तो यहाँ अलग क्या है, ट्रीज, ठीक है।
सेकंड क्वेश्चन है where does the moon shine तो यहाँ लिखेंगे the moon shine in the sky. Third question है according to you what is the difference between the moon and the sun तो मून और सन में आपको डिफरेंस बताना है तो यहाँ सन का लिखेंगे it is a star moon का लिखेंगे it is a satellite sun have own light moon don't have own light sun big होता है मून स्मॉल होता है, ठीक है? तो इस तरह से डिफरेंस लिखे हैं, कोई भी आपको तीन लिखने थे यहाँ तीन लिखे हैं, आप और भी इनके अलावा जो आपको डिफरेंस पता हो तो वो आप भी लिख सकते हैं, ठीक है? तो इस तरह से हमने देखा असेसमेंट शीट नंबर फोर्थ का सॉल्यूशन और साथ ही देखा हमने जो लेसन नंबर आपका एट है The Moon का सॉल्यूशन। इसी के आगे और भी सॉल्यूशन देखते रहेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेट देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।